हेलो, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Jamia Millia Islamia के एंट्रेंस टेस्ट के रिजल्ट के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं सेशन 21-22। तो Jamia Millia Islamia का कोर्स कोड B25 BPT का एंट्रेंस टेस्ट का रिजल्ट आ गया है। तो फाइनली एंट्रेंस टेस्ट का रिजल्ट आ गया है। तो कौन-कौन से कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। वेटिंग लिस्ट में किन-किन कैंडिडेट्स का नाम है, एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ आपको कब तक कंप्लीट करवानी है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, फीस के बारे में और एफिडेविट के बारे में। तो एक एक करके हम जो है सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं एडमिशन फॉर्मेलिटीज़। तो एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट करवाने के लिए आपके पास दो दिन है, 11 अक्टूबर और 12 October, up to 1 P M the director centre for physiotherapy and rehabilitation. आपको एडमिशन के टाइम पर अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर जाने और फोटो स्टेट भी लेकर जानी है। आप क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं? सबसे पहले पॉइंट नंबर 1, आपको अपना एडमिट कार्ड ले जाना है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म ले जाना है और 2 रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ ले जानी है। एडमिट कार्ड और रजिस्ट्रेशन फॉर्म आप लॉगिन करके जो है प्रिंट आउट निकलवा लीजिएगा और 2 फोटोग्राफ आपको लेकर जानी है। Proof of passing qualifying examination, आपको अपनी ओरिजिनल मार्कशीट लेकर जानी है जिस बेसिस पर आपने फॉर्म फिल करा होता है। Proof of age based certificate, आपको क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट लेकर जाना है। प्रूफ ऑफ परमानेंट एड्रेस, आप कोई भी एक डॉक्यूमेंट लेके जा सकते हैं, voter I card, passport, driving licence, Aadhaar card, इसमें से कोई भी आप एक डॉक्यूमेंट लेकर जाइएगा। पॉइंट नंबर 5 से point number 8, Muslim OBC, Muslim ST, PWD category, Kashmiri migrant category और जम्मू कश्मीर कैटेगरी। अगर आप जनरल से बिलोंग करते हैं तो आपको कोई डॉक्यूमेंट लेकर नहीं जाना। अगर आप मुस्लिम से बिलोंग करते हैं कोई डॉक्यूमेंट लेकर नहीं जाना। अगर आप मुस्लिम वुमेन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो भी आपको कोई डॉक्यूमेंट लेकर नहीं जाना। लेकिन अगर आप मुस्लिम ओबीसी से हैं तो आपको ओबीसी का सर्टिफिकेट लेकर जाना है। सेम आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से हैं या कश्मीरी माइग्रेंट या फिर जम्मू कश्मीर, तो आपको सर्टिफिकेट लेकर जाना है। कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है। माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी आपको लेकर जाना है। ब्लड ग्रुप सर्टिफिकेट आप बनवा लीजिएगा, आपके पास नहीं होएगा तो, अगर होएगा तो आप सर्टिफिकेट लेकर जाइएगा, ठीक है, नहीं तो आप ब्लड टेस्ट करके ब्लड ग्रुप सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा। Point number 11, point number 12 affidavits का है, आपको एफिडेविट बनाना पड़ेगा। अगर गैप ईयर है तो आपको एक एफिडेविट और बनाना पड़ेगा, तो एफिडेविट। और लास्ट आपको फीस सबमिट करनी होती है। तो फीस सबमिट आपको डिपार्टमेंट से फीस स्लिप मिलेगी, जो कि फीस स्लिप 3 पार्ट में डिवाइडेड होगी। फीस स्लिप को आपको क्या करना है, बैंक में जाकर सबमिट करना है। बैंक में कहाँ, आपको गेट नंबर चार, गेट नंबर 4 पे आपको जो है बैंक में जाके फ़ी को सबमिट करना है। जब आप फ़ी को सबमिट कर देंगे तो 2 कॉपी आपके पास बचेगी, एक कॉपी बैंक अपने पास रख लेगा, एक कॉपी आपको अपने पास रखनी है स्टूडेंट कॉपी, और एक कॉपी आपको डिपार्टमेंट सबमिट कर कर आनी है, फिर आपको घर जाना है, ठीक है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। तो चलिए देखते हैं कट ऑफ बीपीटी। तो जनरल की कट ऑफ गई है वो गई है 67.25, मुस्लिम की गई है 60.75, मुस्लिम ओबीसी की 56, मुस्लिम वोमेन की 59, जामिया इंटरनल 64.25, पीडब्ल्यूडी 33.5, 31.5, जम्मू कश्मीर 43 और कश्मीरी माइग्रेंट 18.5। तो ये तो थी हमारी कट ऑफ। चलिए देखते हैं कौन कौन से कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं। तो मैं आपको यहाँ पे कंप्लीट लिस्ट दिखा दे रहा हूँ, बाकी आप Jamia Millia Islamia की साइट से लिस्ट देख सकते हैं। एप्लीकेशन आईडी और ये रोल नंबर मेंशन है, ठीक है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी चाहें आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। बाकी मैं आपको कंप्लीट लिस्ट दिखा दे रहा हूँ। नेक्स्ट कैटेगरी मुस्लिम, आपको अपना रोल नंबर अच्छे से चेक करना है लिस्ट में, ठीक है। ऐसा ना हो कि बाद में आपको पता चले आपका रोल नंबर लिस्ट में है और आप एडमिशन्स के लिए गए नहीं, ठीक है। तो आपको अच्छे से चेक करना है कि आपका नाम कहाँ पर है। Muslim women, Jamia internal, selected list में नाम है आपका या फिर जो है आपका वेटिंग लिस्ट में नाम है, तो आपको अच्छे से चेक करना है। जम्मू कश्मीर, कश्मीरी माइग्रेंट, ठीक है। चलिए देखते हैं वेटिंग लिस्ट फर्स्ट। तो कौन कौन से कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं। सबसे पहले कैटेगरी जनरल, यहाँ पर एप्लीकेशन आईडी और रोल नंबर मेंशन है, तो आप इसमें जो है चेक कर सकते हैं कि आपका वेटिंग लिस्ट में नाम तो नहीं है, और वेटिंग लिस्ट में नाम है तो नाम कहाँ पर है, कितना वेटिंग है आपका, ठीक है। जनरल के बाद मुस्लिम वेटिंग लिस्ट फर्स्ट, ठीक है, ये मुस्लिम कैंडिडेट। नेक्स्ट देखते हैं मुस्लिम ओबीसी, मुस्लिम वोमेन। नेक्स्ट देखते हैं जामिया इंटरनल, पीडब्ल्यूडी और जम्मू कश्मीर, ठीक है। तो मैंने आपको जो है Jamia Millia Islamia के कोर्स कोड B25 BPT की कंप्लीट लिस्ट दिखा दी। अब आपको पता चल गया होगा आपको क्या करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं, कट ऑफ क्या गई है, कौन-कौन से कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं और वेटिंग लिस्ट में किन-किन बच्चों का नाम है। तो जिन-जिन बच्चों का सिलेक्शन हुआ है आपको एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ कब तक कंप्लीट करवानी है आपको वो भी मैंने बता दिया। Thank you.